नमस्कार, आप देख रहे हैं City Post live और मैं हूं आपके साथ शिप्रा। बिहार के मुजफ्फरपुर को दहला देने वाले पूर्व मेयर मर्डर से आप लोग वाकिफ तो होंगे ही। इस हत्या की साजिश किसने की थी और किस लिए की, इसको लेकर आपके मन में भी सवाल उठ रहे होंगे। प्रशासन की तरफ से इस पर क्या कार्रवाई हुई, तो आज City Post live के स्पेशल बुलेटिन में हम इस हत्याकांड से जुड़े हर खुलासे करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मुजफ्फरपुर में पूर्व mayor sameer kumar की हत्या को अंजाम देने के लिए पूरी साजिश रची गई थी। इस हत्या के पीछे शंभू मंटू गिरोह के शूटरों का हाथ था, ये बात लगभग साफ हो गई है। इस हत्या की वारदात के तार जमीन के सौदे से जुड़ रहे हैं। जमीन डील को लेकर हुए विवाद में समीर कुमार के सिंडिकेट पार्टनर रह चुके श्याम नंदन मिश्रा का नाम इस हत्याकांड में सामने आया है। खास बात यह है कि जिस जमीन को लेकर इतनी बड़ी वारदात हुई, उस जमीन में सबसे अधिक पूंजी लगाने वाले इन्वेस्टर जेडीयू के एमएलसी दिनेश सिंह हैं। सूत्रों के अनुसार एमएलसी दिनेश सिंह ने उसमें लगभग 15 करोड़ रुपए का निवेश किया है। सबसे खास बात, जिस दिन समीर कुमार की हत्या हुई, दिनेश सिंह देश से बाहर थे। ये खुलासा समीर कुमार हत्याकांड मामले में अब तक गिरफ्तार लोगों के पहले फर्द बयान में सामने आई है। यह फर्द बयान जेल में बंद सुशील छापड़िया का है। पुलिस की ओर से उससे 3 पेज में लिए गए फर्द बयान में कई चौंकाने वाले तथ्यों का खुलासा हुआ।
देखिए, ये बहुत ही प्लान्ड मर्डर है और पुलिस के बयान पर केस दर्ज किया गया है। अभी कुछ सामने आए हैं जिनके खिलाफ हम कार्रवाई कर रहे हैं, लगातार छापामारी कर रहे हैं।
सुशील छापड़िया ने पुलिस के सामने कई हैरतअंगेज खुलासे किए। इस फर्द बयान में शंभू मंटू गिरोह का नाम सामने आया है। छापड़िया मुजफ्फरपुर के सबसे झोल मारवाड़ी के रूप में चर्चित हैं। गौरतलब है कि 23 सितंबर को समीर कुमार की हत्या हुई थी और उसी रात मुजफ्फरपुर के तत्कालीन एसएसपी हरप्रीत कौर ने सुशील छापड़िया को हिरासत में लिया था। उसके बाद में पुलिस ने सुशील छापड़िया को 1 करोड़ की ठगी के मामले में गिरफ्तार कर लिया था। अभी भी वह जेल में बंद है। इसी बीच एसएसपी हरप्रीत कौर का तबादला हो गया। अब वहां के एसएसपी मनोज कुमार हैं। एसएसपी मनोज कुमार के निर्देश पर लिए गए फर्द बयान में सुशील छापड़िया ने मुजफ्फरपुर में जमीन के खतरनाक डील का कच्चा चिट्ठा पुलिस के सामने खोल कर रख दिया है। छापड़िया ने जमीन के इस खतरनाक खेल में और कौन-कौन खिलाड़ी शामिल हैं उसका भी खुलासा कर दिया है। छाबड़िया ने समीर कुमार की हत्या करने वाले शूटर गोविंद और सुजीत के नाम का भी खुलासा किया है। सुशील छापड़िया ने पुलिस को बताया कि मौत के इस खतरनाक खेल के पीछे मुजफ्फरपुर में कल्याणी की 19 कट्ठा जमीन है।
इसका पहला सौदा 2016 में लगभग 13 करोड़ में हुआ था, फिर वो रद्द हो गया। बाद में इस भूखंड का दोबारा सौदा हुआ। समीर कुमार के सिंडिकेट में Ashutosh Shahi, श्याम नंदन मिश्रा समेत कई नाम सामने आए हैं। लेकिन मामला तब उलझ गया जब चंद्रलेखा सिंह के साथ कम पैसे के लेन देन को लेकर समीर कुमार ने श्याम नंदन मिश्रा को सिंडिकेट से बाहर कर दिया। इतना ही नहीं, उनके साथ मारपीट भी की गई। कहा जाता है कि इसके बाद से श्याम नंदन मिश्रा उनकी जान के दुश्मन बन गए थे। फर्द बयान के अनुसार मामला इतना आगे बढ़ गया कि मिश्रा ने शंभू मंटू गिरोह के संपर्क साधा। गिरोह ने Ashutosh Shahi समेत अन्य लोगों को समीर कुमार से दूर रहने की चेतावनी दी। फिर पिछले माह 23 सितंबर को ऐसा खूनी खेल खेला गया। रविवार की शाम समीर कुमार को शूटरों ने AK-47 से भून दिया। इसके बाद पुलिस महकमे से लेकर राजनीतिक महकमे में अफरा तफरी मच गई। सरकार के इकबाल पर सवाल उठने लगे। बढ़ते क्राइम को लेकर विपक्ष हमलावर हो गए। बहरहाल सुशील छाबड़िया के फर्द बयान के बाद शंभू मंटू गिरोह के इस हत्या में शामिल होने का खुलासा हो चुका है। हत्या की साजिश करने वाले पार्टनर श्याम नंदन मिश्रा भी पुलिस रडार पर हैं। सहारा इंडिया की जमीन डील में पैसे लगाने वाले कई निवेशकों के भी नाम उजागर हुए हैं। इसी में सबसे अधिक 15 करोड़ लगाने वाले जेडीयू के रूप में एमएलसी दिनेश सिंह का नाम भी फर्द बयान में सामने आया है। अब रविवार को जाप के संरक्षक मधेपुरा सांसद muzaffarpur पहुंच रहे हैं। उन्होंने City Post live को बताया कि उन्होंने पहले ही इस हत्याकांड में जेडीयू नेता के शामिल होने का खुलासा कर दिया था। पप्पू यादव का आरोप है कि सरकार उन्हें बचा रही है। पप्पू यादव ने कहा कि जेडीयू नेता की भूमिका की जांच की मांग उठाने के लिए वो muzaffarpur जा रहे हैं। ज्यादा जानकारी के लिए लॉगिन कीजिए City Post live dot com. बस एक क्लिक में सभी खबरें।